ठीक है तो पिछले वीडियोस में हम ऑलरेडी एक अभाज्य और भाज्य संख्या समझ चुके हैं, एक ऑड और इवन नंबर यानी कि सम और विषम संख्या समझ चुके हैं। अब इस वीडियो में हम ये तीन अलग तरह की संख्याएँ देखेंगे जिनसे कि हमें आगे वाले जो भी टॉपिक हम पढ़ेंगे उनमें आसानी होगी समझने में। सबसे पहले एक होता है परफेक्ट नंबर किसे कहते हैं, जिसे कि हिंदी में संपूर्ण संख्या बोला जाता है। फिर ट्विन प्राइम किसे कहते हैं, ट्विन का मतलब क्या होता है, डबल, जो एक जुड़वा जिनको बोलते हैं। तो ट्विन प्राइम्स यानी कि अभाज्य युग्म किसे कहते हैं, और फिर Co-Prime Numbers किसे कहते हैं, यानी कि सह अभाज्य संख्या किसे कहते हैं। तो इनके तीनों के हम लोग एग्जाम्पल देखेंगे और इनके तीनों की डेफिनेशन देखेंगे। तो स्टार्ट करते हैं हम लोग परफेक्ट नंबर से। ठीक है, तो जो परफेक्ट नंबर की जो डेफिनेशन है वो क्या है, वह संख्या जिसके सभी गुणनखंडों का योग, यानी कि अगर हम उसके गुणनखंड करें और फिर अगर हम उनको जोड़ दें आपस में, वो अगर उस संख्या से दो गुना बन जाए तो उसे हम संपूर्ण संख्या कहते हैं। ठीक है, कंफ्यूज नहीं होना है, हम एग्जाम्पल यहाँ पे लेते हैं। एग्जाम्पल जैसे हमने ले लिया छः, अब हमको ये चेक करना है कि छः एक संपूर्ण संख्या है या नहीं है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसके गुणनखंड करेंगे। गुणनखंड क्या क्या होते हैं छः के, एक, दो, तीन और छः। ठीक, ये चार इसके गुणनखंड हैं। गुणनखंड करना हम पहले ही सीख चुके हैं, है ना। अब हम क्या करेंगे, इनका योग करेंगे। अब हमने गुणनखंड तो निकाल लिया, अब हम उनका योग करके देखते हैं तो कितना होता है, एक और दो तीन, तीन और तीन छः, छः और छः बारह। इनका जो योग है वो कितना आ रहा है, बारह। क्या बारह छः का दो गुना है? हाँ है। इसका मतलब क्या हो गया कि छः एक संपूर्ण संख्या है। ठीक है, तो बहुत आसान है संपूर्ण संख्या चेक करना। एक और एग्जांपल लेते हैं, 28 मान लेते हैं हम। ठीक है, अब 28 का देखिए कि ये संपूर्ण संख्या बनेगी कि नहीं बनेगी। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, इसके गुणनखंड निकालने हैं। तो गुणनखंड क्या क्या हैं 28 के, इसके गुणनखंड देखने के लिए हम क्या करेंगे, आप सीधा सीधा इसमें भाग दे के देख सकते हो। ठीक है, सबसे पहले कितने का भाग जाएगा, दो का भाग जाएगा। दो का भाग कितने बार जाएगा, चौदह बार। फिर इसमें दो का भाग जाएगा कितने बार, सात बार। ये अपना बन गया। ठीक है, फिर इसमें सात का भाग जाएगा एक, है ना। तो हमारे पास में क्या क्या गुणनखंड बने, एक है हमारे पास में, फिर दो है, फिर चार है, फिर सात है, फिर चौदह है और फिर अट्ठाईस है। ठीक है, ये सारे के सारे यहाँ पे 28 के गुणनखंड हैं। अब हम क्या करेंगे, इनको सबको जोड़ के देखेंगे कि इनका जो योग है, जो इनका एडिशन है, जो समेशन है, वो कितना आ रहा है। तो एक और दो तीन, तीन और चार सात, सात और सात चौदह, चौदह और चौदह अट्ठाईस, अट्ठाईस और अट्ठाईस छप्पन, यानी कि इनका जो समेशन है वो कितना है, 56 है। और 28 इंटू टू कितना होता है, 56 होता है ये भी। तो ये भी हमारा एक परफेक्ट नंबर है, या फिर एक ये संपूर्ण संख्या है। अब आपको कंफ्यूजन ना हो इसके लिए हम यहाँ पे 10 ले लेते हैं। ठीक है, अब 10 के गुणनखंड क्या है, गुणनखंड हम पहले ही कर चुके हैं। गुणनखंड क्या क्या होते हैं, एक बनेगा, फिर दो बनेगा, फिर उसके बाद में पाँच बनेगा और फिर 10 बनेगा। ये इसके चार गुणनखंड हैं। अब इनका योग देखो कितना बनता है, एक और दो तीन, तीन और पाँच आठ, आठ और दस अट्ठारह, इनका योग हो रहा है अट्ठारह, जबकि दस गुणा दो करने पे कितना आता है, बीस आता है, ठीक है। तो क्या दस एक संपूर्ण संख्या है? हमारा उत्तर होगा नहीं है। तो यहाँ पे आपको एक चीज ये याद रखनी है कि एक से लेके, ठीक है, एक से लेके सौ तक केवल केवल और केवल दो संपूर्ण संख्याएं हैं, ठीक है। एक से सौ तक की गिनती अगर हम लिखेंगे तो उसमें केवल दो संपूर्ण संख्या होती हैं। कौन-कौन सी वो दो संपूर्ण संख्या है? एक हमारी है छः और दूसरी है अट्ठाईस, ठीक है। केवल यही दो संपूर्ण संख्या है सौ तक, बाकी संख्याएं उसके बाद में आती हैं, ठीक है। तो इसमें आपको बहुत ज़्यादा कंफ्यूज नहीं होना है। अगर गलती से आपका इसके ऊपर सवाल पूछ लिया गया कि प्राइम नंबर परफेक्ट नंबर क्या होता है और उसका एग्जाम्पल दो, तो आप वहाँ पे लिख सकते हो कि सिक्स एंड ट्वेंटी एट जो है इसके दो एग्जाम्पल है, ठीक है। तो अगला हमारे पास में क्या था? ट्विन प्राइम्स था। ट्विन प्राइम्स यानी कि अभाज्य युग्म। तो अभाज्य युग्म क्या होता है? दो अभाज्य संख्याएं जिनका अंतर दो हो, यानी कि उनके बीच का जो डिफरेंस है वो दो होना चाहिए, तो उन्हें हम अभाज्य युग्म कहते हैं, ठीक है। तो दो संख्या मिलके एक अभाज्य युग्म बनाएंगी। जैसे कि अगर हम देखें कि अभाज्य संख्याएं कौन-कौन सी थी, तो दो थी, तीन थी, पाँच थी, सात थी, इसके बाद में ग्यारह थी, तेरह थी, ठीक है, इसके बाद में सत्रह थी। तो ये हमारी कुछ अभाज्य संख्याएं थी जिनसे हम लोग शुरुआत करते हैं। तो इसमें हम यहाँ पे ये समझ सकते हैं कि दो संख्याएं जो कि क्या है, अभाज्य हैं और उनके बीच का अंतर दो है, ठीक है। तो दो का किसी के साथ बन सकता है क्या? दो के साथ अगर हम अंतर देखेंगे दो का, तो या तो बनेगा जीरो या तो बनेगा दो, जिनमें से या तो बनेगा जीरो या तो बनेगा चार, लेकिन ये दोनों ही अभाज्य संख्या नहीं है, तो दो का किसी के भी साथ में युग्म नहीं बनेगा। फिर हम तीन का देखते हैं, तो तीन के एक तरफ क्या आएगा, एक आएगा, तो एक तो होता नहीं है, दूसरी तरफ क्या आएगा, पाँच आएगा। तो तीन और पाँच में क्योंकि दो का अंतर है, इन दोनों में दो का डिफरेंस है, इसलिए ये एक अभाज्य युग्म है, ठीक है। तो हम लोग क्या बोलेंगे, तीन एंड पाँच they are twin primes, ठीक है, इनको हम अभाज्य युग्म बोलेंगे। फिर हम देखते हैं पाँच और सात, क्या ये दोनों अभाज्य युग्म बनाएंगे? यस, इनके दोनों के बीच में भी दो का अंतर है, तो ऐसे ही पाँच और सात ये भी हमारे एक अभाज्य युग्म बन गया, ठीक है। फिर हम अगला देखते हैं, तो अगला क्या है, सात और ग्यारह। तो क्या सात और ग्यारह अभाज्य युग्म बना सकते हैं? नहीं बना सकते, क्योंकि इनके बीच का अंतर है चार, इसलिए ये दोनों अपने आप में ट्विन प्राइम्स नहीं बनेंगे, ठीक है। फिर हम अगला देखते हैं ग्यारह और तेरह, इनके बीच का डिफरेंस कितना है? अगेन दोनों के बीच का डिफरेंस है दो, तो ये भी हमारा एक ट्विन प्राइम बन जाएगा। इनका अगला कौन सा हो गया यहाँ पे, ग्यारह और तेरह। इसी तरीके से आप आगे तक के सभी ट्विन प्राइम्स निकाल सकते हो। तो अगर आपसे ये पूछा जाए कि हमें ये बताइए कि बीस से कम, ठीक है, बीस के नीचे कितने ट्विन प्राइम बन सकते हैं या फिर कितने अभाज्य युग्म बन सकते हैं, ठीक है। तो ये देखो बीच के नीचे कितने अभाज्य युग्म बन रहे हैं, हम लोग ऑलरेडी सत्रह तक देख चुके हैं। इसके अगला अभाज्य संख्या कौन सी होती है? उन्नीस होती है, ठीक है। तो तेरह और सत्रह में बनेगा क्या? नहीं बनेगा, क्योंकि डिफरेंस कितने का है? चार का है। फिर सत्रह और उन्नीस में बनेगा क्या? डिफरेंस कितने का? दो का है, तो ये भी बन जाएगा, ठीक है। तो बीस के नीचे कितने अभाज्य युग्म हैं? बीस के नीचे हमारे टोटल चार अभाज्य युग्म बनते हैं, ठीक है। There are total four twin primes under twenty. कौन कौन से हैं वो? तीन और पाँच, पाँच और सात, ग्यारह और तेरह, सत्रह और उन्नीस। इसी तरीके से हम लोग आगे के भी देख सकते हैं, वो डिपेंड करता है कि आपको कितना पूछा गया, ठीक है। अब हमारा जो अगला नंबर है वो क्या है? को प्राइम नंबर्स। तो को प्राइम नंबर्स कौन से होते हैं? कोई भी दो संख्याएँ जिनमें केवल एक ही सार्वगुणनखंड है। सार्वगुणनखंड किसे बोलते हैं? कॉमन फैक्टर को। यानी कि अगर हमें कोई दो संख्या दे रखी हैं, हम उन दोनों के सारे के सारे गुणनखंड लिखें, उनके सभी फैक्टर्स को लिखें, अगर उनमें से केवल एक ही ऐसा है, एक जो कि दोनों में कॉमन है, उसके अलावा दोनों में किसी भी दूसरी कॉमन संख्या का भाग नहीं जाता है, तो उसे हम बोलेंगे सह अभाज्य संख्या, या फिर क्या बोलेंगे हम उसको? को प्राइम नंबर्स, ठीक है। तो हम यहाँ पे एग्जाम्पल देखते हैं, क्योंकि ये बिना एग्जाम्पल के अपने को समझ में नहीं आएगा। तो सबसे पहले हम क्या देखते हैं, मान लीजिए हमारे पास में दो संख्याएँ हैं, एक तरफ है चार और दूसरी तरफ है हमारे पास में नौ, ठीक है। अब चार के क्या क्या गुणनखंड हैं, चार के क्या क्या गुणनखंड होते हैं? एक होता है, दो होता है और चार होता है। ये हम निकालना पहले सीख चुके हैं, ठीक है। फिर नौ के गुणनखंड क्या क्या है, नौ के गुणनखंड में क्या क्या हो गया, एक हो गया, उसके बाद में तीन हो गया और नौ हो गया। अब इसके सभी गुणनखंडों को देखिए, इसके सभी गुणनखंडों को देखिए और ये बताइए कि इनमें और इनमें कॉमन क्या क्या है, ठीक है। तो यहाँ पे एक आया है, क्या यहाँ पे भी एक आया है? आया है। कॉमन का मतलब क्या, जो कि दोनों में प्रेजेंट हो, सार्व यानी कि दो, दोनों के अंदर वो चीज़ होनी चाहिए, ठीक है। तो एक तो आ गया, ठीक है। तो कॉमन क्या क्या है, एक इन दोनों में कॉमन है। फिर दो है यहाँ पे, दो क्या इधर आया है, नहीं आया है। फिर यहाँ पे चार है, क्या चार इधर आया है, नहीं आया है। यहाँ पे तीन है, क्या तीन ऊपर आया, नहीं आया। यहाँ पे नौ है, क्या नौ ऊपर कहीं आया, नहीं आया। तो इनका एकमात्र जो कॉमन फैक्टर है, जो एकमात्र इनका सार्वगुणनखंड है, वो एक है, इसलिए चार कॉमा नौ ये दोनों आपस में क्या बनेंगे, को प्राइम नंबर्स बनेंगे, या फिर हम इनको क्या बोलेंगे, सह अभाज्य संख्या, ठीक है। हम यहाँ पे कुछ और एग्जांपल्स देखते हैं जिससे कि आपको ये चीज़ थोड़ी सी और अच्छे से क्लियर हो जाएगी, ठीक है। तो एग्जाम्पल हम लोग देख लेते हैं यहाँ पे, ठीक है। अगला एग्जाम्पल हम लोग लेते हैं, जैसे कि हमको दिया गया हो छः कॉमा अठारह। अब हमें यहाँ पे दो चीज़ें पूछी गई हैं। पहला ये कि हमें इनके कॉमन फैक्टर्स बताने हैं, कॉमन फैक्टर्स यानी कि हमें इनके सार्व गुणनखंड बताने हैं क्या क्या होंगे।
जो कि दोनों के गुणनखंड होने चाहिए, ठीक है। और उसके बाद में हमको ये पता लगाना है कि क्या ये दोनों सह अभाज्य संख्याएं हैं या फिर नहीं है। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम छः के गुणनखंड देखेंगे, ठीक है। अगर आपको गुणनखंड करना याद नहीं है तो आप पुरानी वीडियो को उठा के देख लीजिए, आपको उनका तरीका मिल जाएगा, ठीक है। मुझे याद है इसलिए मैं सीधे लिख देता हूँ। छः के गुणनखंड क्या क्या होंगे, एक होगा, दो होगा, इसके बाद में तीन होगा और छः होगा। ये छः के गुणनखंड है। अट्ठारह के गुणनखंड क्या क्या है, अट्ठारह के गुणनखंड जब हम करेंगे तो इसमें क्या आएगा, सबसे पहले एक का भाग जाएगा, दो का भी जाएगा, तीन का भी जाएगा, फिर इसके बाद में छः का भाग जाएगा, फिर इसके बाद में नौ का जाएगा और उसके बाद में सीधा सीधा अट्ठारह का भाग जाएगा, ठीक है। ये इसके गुणनखंड है, ये इसके गुणनखंड है, दोनों के गुणनखंड हमने लिख लिए। अब हम ये चेक करते हैं कि इनके कॉमन गुणनखंड कितने हैं या फिर कॉमन फैक्टर्स और सार्वगुणनखंड कितने हैं, उनको हम लोग गोला करते जाएंगे, ठीक है। तो एक इसमें भी है, क्या एक इसमें है? यस, एक इसमें भी है, तो एक इनका कॉमन गुणनखंड है। फिर दो इसके अंदर है, क्या दो इसके अंदर भी है? हाँ, दो इसमें भी है, तो दो हमने लिख लिया। फिर तीन यहाँ पे है, क्या तीन यहाँ पे भी है? हाँ, तीन यहाँ पे भी है, तो ये तीन बन गया। फिर छः यहाँ पे है, क्या छः इधर भी है? बिल्कुल छः इधर भी है। इसके अलावा यहाँ पे नौ है, क्या नौ ऊपर है? नहीं है। यहाँ पे अट्ठारह है, क्या अट्ठारह ऊपर है? नहीं है। यानी कि जितनी भी संख्या इसमें आ रही है उनको हम यहाँ चेक करेंगे, जितनी भी संख्या इसमें आ रही है उनको हम लोग ऊपर चेक करेंगे। जो जो दोनों में मिलेंगी वो हमारी बनेंगी सार्वगुणनखंड या फिर कॉमन फैक्टर्स, ठीक है। तो यहाँ पे अब हम देख रहे हैं कि कॉमन फैक्टर्स में एक के अलावा कुछ और है क्या? हाँ, दो है, तीन है, छः है। तो क्या ये दोनों Co-Prime Numbers हैं? नहीं है, तो ये दोनों को प्राइम नंबर्स नहीं बने, ठीक है। अब हम कॉमन फैक्टर्स को फाइंड आउट करने का यानी कि सार्वगुणनखंड निकालने का एक और एग्जांपल लेते हैं, जिससे कि आपको सार्वगुणनखंड निकालना समझ में आ जाएगा और ये चीज़ आपको याद भी हो जाएगी। हम लेते हैं यहाँ पे पंद्रह और इक्कीस। आपको ये बताना है कि इनके सार्वगुणनखंड क्या-क्या हैं और क्या ये दोनों को प्राइम हैं या नहीं है, ठीक है। तो पहले हम क्या करेंगे, पंद्रह का करेंगे। पंद्रह के लिए क्या-क्या आएगा हमारा, एक आएगा, फिर इसके बाद में किसका भाग जाएगा, तीन का जाएगा, फिर इसमें पाँच का जाएगा और फिर कुछ नहीं होगा तो उसके बाद में सीधा सीधा पंद्रह आएगा, ठीक है। ये इसके चार गुणनखंड हैं। इक्कीस के क्या क्या होंगे, इक्कीस में एक आएगा, एक के बाद में तीन आएगा, फिर सात आएगा, फिर अपना इक्कीस आएगा सीधा सीधा, ठीक है। तो अब हम इनमें देखते हैं कि कॉमन क्या क्या है दोनों में जो प्रेजेंट हो, ठीक है। एक क्या ये दोनों में कॉमन है? यस, दोनों में कॉमन है एक। तीन क्या ये दोनों में कॉमन है? बिल्कुल तीन दोनों में कॉमन है, तो एक और तीन हो गए। पाँच क्या ये दोनों में कॉमन है? पाँच नहीं है। पंद्रह क्या ये दोनों में है? नहीं है। सात क्या ये दोनों में है? नहीं है। इक्कीस क्या दोनों में है? नहीं है। तो इनके कॉमन फैक्टर्स सार्वगुणनखंड क्या बने, एक और तीन। केवल यहाँ पे एक और तीन इनके सार्वगुणनखंड बने हैं। जिस तरीके से हमने सार्वगुणनखंड देखे हैं इसी तरीके से हम सार्वगुणज भी देख सकते हैं, जिनको हम लोग क्या बोलेंगे, कॉमन मल्टीपल्स बोलेंगे। लेकिन उनकी कोई संख्या निर्धारित नहीं होती है, वो हमारे कितने भी हो सकते हैं जो कि उन दोनों नंबर से मल्टीप्लाई हो रहे हों। ठीक है, तो अब हम आगे क्या करेंगे, अगले वीडियो में हम लोग सीखेंगे कि डिविजिबिलिटी कैसे चेक करते हैं, दी गई संख्या किसी भी दी गई दूसरी संख्या से डिवाइड होगी या नहीं होगी, ये हम कैसे पता करेंगे।